CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
हिंदू मुस्लिम मंदिर निर्माण, ये इन चीज़ों से काम नहीं चलेगा, क्योंकि हमें विकास की और रोज़गार की ज़रूरत है।
हम्म हम्म हम्म
ये रोज़गार होगा तो ऑटोमेटिकली देश अपने आप डेवलपमेंट में चला जाएगा, और रोज़गार नहीं मिलेंगे, रोज़गार के अवसर नहीं मिलेंगे तो बेरोज़गारी बढ़ेगी, बेरोज़गारी बढ़ेगी तो भुखमरी होगी, भुखमरी होगी तो लूट खसूट होगी।
हम्म हम्म हम्म
फसल तो पूरी सांड और गाय बर्बाद कर देती हैं।
हाँ जी।
अन्नदाता बहुत दुखी है।
तो अपने तो दाम बढ़ावे जाते हैं राशन खाद के और लेकिन किसान के भाव ना देखती कि जाको कितना बढ़ा दो जावे।
हम्म हम्म हम्म
आरक्षण छीनने की बात हो रही है, संविधान को ख़त्म करने की बात हो रही है, बात मंगलसूत्र तक पहुंच गई है। जो अपना मंगलसूत्र नहीं सेव कर पाए वो दूसरों का मंगलसूत्र क्या बचाएंगे।
लाइट फ्री करने से मतलब नहीं है ना, पैसे ले लें वो दिक्कत नहीं है, कम से कम लाइट तो दें जिससे लोगों के खेत तो भरे जा सकें।
मजबूर है साहब, बिजली का बिल निकलना रहो घर को, गैस सिलेंडर भरोना जाए रहो, छह महीना आएगा, महंगाई इतनी है गई है, पैसा कहाँ से आवे।
हम्म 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 हम्म
नोटबंदी में बर्बादी कर देंगे।
घुसने नहीं देंगे BJP प्रत्याशी को यहाँ पे। ये रोड पे भी नहीं आने देंगे यहाँ पे।
अच्छा।
यादव समाज एक है, कोई कहीं नहीं है।
हम्म
टोटल इंडिया गठबंधन को जाएगा वोट।
राम मंदिर से क्या होता है? राम मंदिर खाने को देगा? खाने को देगा? राम मंदिर का खाने को देगा क्या?
हाँ अच्छा।
खाने को तो भैया किसान है, दिन रात मेहनत करता है, वही पैदा करता है और वही अब दुखी है तो क्या करे।
अच्छा। CCA में आपका स्वागत है। हम अभी हाथरस लोकसभा के सुल्तानपुर गांव में हैं। ये मुख्य रूप से एक यादव बाहुल गांव है, लेकिन यहाँ पर अभी हमारे साथ गांव के अलग अलग बिरादरियों से लोग हैं। हाथरस लोकसभा जो कि एक एससी रिजर्व सीट है, यहाँ पर बसपा के उम्मीदवार है हेम बाबू जी, भाजपा से अनूप वाल्मीकि जी, सपा से जसवीर वाल्मीकि जी। आइए थोड़ा सा रुझान पता करते हैं इस बार चुनाव का क्या है। जैसे मैंने कहा कि यहाँ कई बिरादरियों से लोग गांव के हैं, उनसे बात करते हैं। जी, आपका नाम क्या हुआ साहब?
दीपक नाम है मेरा सर।
दीपक जी क्या करते हैं आप?
जी। मैं ग्राम प्रधान हूँ, ग्राम पंचायत सुल्तानपुर से।
आप ग्राम प्रधान हैं?
जी।
अच्छा जी, तो ये बताइए कैसे रहे हैं एक प्रधान होने के नाते गांव के विकास को अगर आप देखें तो पिछले दस साल की सरकार का कैसा रहा है आपके लिए?
पिछले पंच पंचवर्षीय में तो कार्यकाल अच्छा था, काफ़ी पैसा ठीक ठाक आ रहा था।
हम्म हम्म
इस बार ग्राम पंचायतों में कटौती कर दी गई है, चालीस परसेंट का ग्राम पंचायत का पैसा काट करके क्षेत्र पंचायत को दे दिया गया है, जिससे विकास कार्य में अवरोध पैदा हो रहा है, समस्याएं खड़ी हो रही हैं।
हम्म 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 हम्म
और उसमें भी जब भी फंड रिलीज किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, तो उसके साथ एक जियो जारी कर दिया जाता है कि इस पैसे को या स्कूल में लगाना है या इसको वहाँ लगाना है, मतलब अपनी तरफ से कार्य कराए जा रहे हैं। ग्राम पंचायतों को जो खुले हुए अधिकार थे वो पूरी तरह से बंद कर दिए गए हैं। बहुत बहुत काफ़ी समस्याएं आ रही हैं इस समय।
तो मतलब अगर आपको जब मान लो गांव में खड़ंचे की ज़रूरत है तो वो आप नहीं कर सकते, जो ऊपर से आदेश आ रहा है वही कर रहे हैं।
जी, उसका पालन करना पड़ता है कि हमारी गवर्नमेंट का जैसे ही फंड रिलीज होता है उसके साथ एक लेटर लगा दिया जाता है कि ये जियो है, इस पैसे को इस जगह खर्च करना है। अपने ग्राम पंचायत।
अच्छा, तो वो अधिकार आपके नहीं रहे अब फैसले करने के।
हाँ, दिक्कतें आ रही हैं, समस्याएं आ रही हैं इस समय।
ठीक है, तो ये बताइए, आप कह रहे हैं जो पिछले पाँच कार्यकारिणी में, पिछले पाँच साल में पहली कार्यकारिणी जो सरकार की थी उसमें फंड ठीक आ रहा था, वो क्या पिछली सरकारों के बढ़ के ज़्यादा आ रहा था या वही आ रहा था जो मतलब अलॉटेड था पहले?
जी जी। नहीं, जो पहले दो हज़ार चौदह से पहले जो केंद्र में सरकार थी कांग्रेस की, उसने जो फंड का जो वो बनाया था, प्रोविज़न बनाया था, उसके अकॉर्डिंग पाँच साल तो ये भारतीय जनता पार्टी वालों ने उसी के अकॉर्डिंग फंड को रिलीज़ किया।
हम्म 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 अच्छा, कुछ ऐसा नहीं कि अलग से बढ़ाया या कुछ।
नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं बढ़ाया, बढ़ाया कुछ नहीं था उसमें।
हम्म हम्म और अब घटा दिया आप कह रहे हैं।
अब घटा दिया गया, चालीस परसेंट कटौती कर दी गई।
तो दीपक जी ये बताइए, अब चुनाव आ रहे हैं, आप ग्राम प्रधान भी हैं, तो क्या रुझान बन रहा है आप लोग का, क्या रुझान बन रहा है, किधर जाने की सोच रहे हैं, क्या लग रहा है?
मेरी जो यदि मेरी विचार यदि आप पूछना चाहते हैं तो पाँच किलो राशन से काम नहीं चलने वाला है।
जी। हम्म
लोगों को रोज़गार की ज़रूरत है, रोज़गार मुहैया कराइए, राशन अपने आप खरीद लेंगे।
हम्म
विकास की ज़रूरत है, हिंदू मुस्लिम मंदिर निर्माण, ये इन चीज़ों से काम नहीं चलेगा, क्योंकि हमें विकास की और रोज़गार की ज़रूरत है।
हम्म हम्म हम्म
या रोज़गार होगा तो ऑटोमेटिकली देश अपने आप डेवलपमेंट में चला जाएगा, और रोज़गार नहीं मिलेंगे, रोज़गार के अवसर नहीं मिलेंगे तो बेरोज़गारी बढ़ेगी, बेरोज़गारी बढ़ेगी तो भुखमरी होगी, भुखमरी होगी तो लूट खसूट होगी, दिक्कतें होंगी, क्राइसिस होगा देश में।
हम्म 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 क्राइसिस होगा बिल्कुल। बेरोज़गारी अगर बढ़ जाए किसी भी समाज में तो फिर वहाँ पर कानून व्यवस्था बिगड़ने में कभी कोई समय नहीं लगता है।
बिल्कुल।
ये बताइए मुझे कि लेकिन आप ग्राम प्रधान भी हैं, नरेगा को खासकर को लेकर कितनी दिक्कतें हुई हैं, क्योंकि उसमें भी कटौती हुई है बजट को लेकर, तो ये थोड़ा सा उसके बारे में समझाइए।
हाँ, पहले जो पैसा आता था मनरेगा का, वो क्या कहते हैं, ग्राम पंचायतों के खाते में सीधा आता था। अब उसको ऑनलाइन कर दिया गया। उसके अलावा उसमें एक जियो टैग ऑप्शन और लगा दिया गया है कि तीन टाइम हाजिरी लगाइए, या किसी भी टाइम सर्वर काम नहीं करता है तो उस दिन का पैसा मजदूरों को नहीं दिया जा रहा है। प्रॉब्लम आ रही है, बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही हैं।
चलिए, डिजिटल इंडिया के बहुत सारे नुकसान भी हैं अगर उसको ढंग से उसके बारे में उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा, और ख़ास करके ग्रामीण क्षेत्रों में अभी तक उस स्तर पर डिजिटल इंडिया ऐसा नहीं है कि वो टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी तरीके से आ गई है जो कुछ बड़े महानगरों में आ गई है। तो बताइए आप क्या सोच रहे हैं दीपक जी, वोट निजी मत ही बताइए, आप प्रधान जी हैं लेकिन फिर भी आप निजी मत बताइए, वोट आप इस बार कहाँ देने की सोच रहे हैं?
देखिए, मेरे विचार से सभी लोगों से मैं भी अपील करना चाहूँगा कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी देश में द्वेष भावना के और जातिवाद की राजनीति कर रही है, धर्म के ऊपर, हिंदू मुस्लिम के ऊपर बात करती है।
हम्म
हिंदू मुस्लिम मुसलमानों ने देश जब आज़ाद हुआ था तो मुसलमानों का भी सहयोग रहा था, उसमें बलिदान दिया उन लोगों ने।
हम्म
ऐसा नहीं है, इससे काम नहीं चलने वाला है। आप रोज़गार के अवसर मुहैया कराइए, सभी लोगों को रोज़गार दीजिए, लोगों को आ, आने जाने में असुविधा हो रही है। रोड बन, ये काफ़ी समय से रोड, तब पंद्रह साल से हमारा रोड ख़राब था, बड़ी मुश्किल से P M G S Y से ये रोड का निर्माण हुआ है।
हम्म हम्म
और लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा अपने विचार से कि लोगों को जाति धर्म से हट करके जो देश के विकास की ओर जो पार्टी अग्रसर देते हैं, जो कि जैसे कांग्रेस ने पहले कर, किसानों का कर्जा माफ़ किया था, हम किसान परिवार से आते हैं, गरीब कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो हमें तो वो चीज़ चाहिए कि, कि किसानों को बिजली मुहैया की बात हो रही है, आठ घंटे बिजली दी जा रही है दिन में, खाली आठ घंटे में भी कटौती कर दी जाती है, चार चार घंटे किसानों को बिजली मिल पा रही है, सिंचाई भी पूरी नहीं हो पा रही।
हम्म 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 हम्म
इस तरीके से सब कुछ चौपट हो जाएगा। इसलिए मेरा रुझान ये है कि भारतीय जनता पार्टी को ना वोट करके किसी अदर पार्टी को, गठबंधन को वोट दिया जाए।
मतलब गठबंधन से आपका मतलब है सपा कांग्रेस का जो गठबंधन है।
जी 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 बिल्कुल।
ठीक है, मैं एक चीज़ और पूछूंगा, क्योंकि आप किसान हैं, अब मोदी जी तो कहते हैं भाई हमने तो पाँच सौ रुपये महीने के किसान सम्मान निधि के तहत के, उनके अकाउंट में डाल रहे हैं, <coughs> उससे कितना फ़ायदा है, नुकसान हो रहा है?
नहीं, आप अकाउंट में जो पाँच सौ रुपये की बात करते हैं, आप फसलों पे एमएसपी लगा दीजिए, ऑटोमेटिक किसान लेवल डेवलप हो जाएगा, उनके पास आमदनी के स्रोत बढ़ जाएंगे।
हम्म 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 हम्म
हमें कम से कम ये तो पता रहेगा जो हम खेतों में फसल तैयार कर रहे हैं उस इस रेट पे हमें बाजार में बेच, बेच मिल, बिक, बिक जाएगी यदि एमएसपी होगा।
हम्म
यदि एमएसपी नहीं होगा तो वो उससे दिक्कत ही आएगी, मनमानी बिचौलिए उसमें पैसा कमाएंगे उल्टा सीधा।
हम्म। एमएसपी के लिए बहुत बड़ा एक आंदोलन हो भी रहा है अभी दिल्ली, हरियाणा और पंजाब के बॉर्डर पर भी, और तेरह महीने किसान आंदोलन भी हुआ था, साढ़े सात सौ किसान वहाँ शहीद हुए थे। और शायद कहीं ना कहीं आप जो कह रहे हैं कि इन्हीं मुद्दों से बचने के लिए अचानक फिर से हिंदू मुस्लिम पर चुनाव की बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री जी के मुंह से शायद ये बातें शोभा भी नहीं देती हैं किसी भी पार्टी के हों कि आपके मंगलसूत्र छीन के मुसलमानों को दे दिए जाएंगे। थोड़ा दुख होता है, देश के प्रधानमंत्री हैं, जिस भी पार्टी का समर्थन करें आप या जो भी, लेकिन हैं प्रधानमंत्री, सारे लोगों के प्रधानमंत्री हैं। जी साहब, आपका नाम साहब?
राम प्रकाश।
हाँ जी, राम जी।
राम प्रकाश है मेरा नाम।
राम साहब, आप भी क्या किसान हैं, क्या कर?
बिल्कुल ही किसान हूँ सब, बिल्कुल पक्का।
किसान हैं आप। ये बताइए, दस साल हो गए इस सरकार को, किसानों के लिए कैसे रहे हैं?
अरे अरे बहुत बड़े खराब रहे हैं साहब। आऊँ आवत रात को दूध के बाद चालीस के पचास के चालीस कर दे, अड़तीस कर दे, अड़तीस रुपया।
हम्म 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 हम्म
अच्छा गेहूँ एक सौ बीस बढ़ावे जा रही है और एक सौ बीस बढ़ावे तो हो तो का कि डाई अपनी अपनी डाई ही मद्दी कर दें अपनी जो चीज़ें हैं खाद की हम खेत में देवे भाई
हम्म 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 हम्म। यूरिया का कट्टा भी पचास किलो से चालीस किलो कर हम्म हाँ जी।
चाल चालीस किलो को कर दो साहब। तो अपने तो दाम बढ़ावे जाते हैं राशन खाद के, और लेकिन किसान के भाव बना दे के के जाको कितना बढ़ा दो जावे।
हम्म हम्म हम्म। चलिए ये बताइए, चुनाव में इस बार क्या रुझान है आपका? आप कह रहे हैं
अरे हमारा तो रुझान पक्को साइकिल को है, बिल्कुल साहब, पूरे गाँव को, अपनों ना पूरे गाँव को है।
आपका साइकिल पर है। अच्छा अच्छा जी, साइकिल पर है।
हाँ जी,
ये बताइए, <clears throat> ये तो एक अलग अलग बिरादरी से लोग हैं, हम सबसे बात करेंगे, लेकिन मैं, हाँ नहीं मैं सबसे कर रहा हूँ, एक मिनट दीजिए। लेकिन पिछली बार मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि इस बेल्ट में yadav रुझान थोड़ा सा बदल गया था, साइकिल से दूर काफ़ी जगह भाजपा की तरफ भी गया था, उसमें बदलाव क्यों फिर से आ रहा है आप लोग?
क्षेत्र की बात ना करो, ये अपने क्षेत्र की, अपने ब्लॉक की बात कर रहा हूँ मैं।
हाँ जी,
अपने ब्लॉक में yadav यहाँ ना भटको साइकिल से, नहीं भटका है।
नहीं भटका था। ठीक ठीक है। दीपक जी, आपका भी यही कहना है यहाँ भी?
नहीं बिल्कुल सर, पिछली बार कुछ लोग भारतीय जनता पार्टी को बहुत सपोर्ट कर गए थे यादवों में, लेकिन इस बार सभी yadav क्या अदर बिरादरियां भी जो ओबीसी समाज से हैं या एससी समाज से हैं, उनके दिमाग में ये है कि कुछ न कुछ चेंज होना है, वो it should be change, change होना चाहिए देश में।
हम्म हम्म हम्म
परिवर्तन ही संसार का नियम है, परिवर्तन नहीं करोगे तो मनमानी होगी, मोनोपोली होगी, इससे दिक्कत आएगी।
हम्म हम्म।
इस वजह से इस बार लग रहा है कि कुछ कुछ न कुछ चेंज होने वाला है देश में।
लोकतंत्र में सरकार जितनी मजबूत हो उतना ही विपक्ष भी मजबूत होना ज़रूरी है, यही कहीं ना कहीं एक लोकतंत्र का मूल होता है। जी साहब, आपका नाम?
राम नरेश।
जोर से बोलिए सर।
राम नरेश।
राम नरेश जी। राम नरेश जी, क्या करते हैं आप?
किसान हैं, खेती कर रहे हैं,
किसान है, खेती करते हैं।
सभी खेत किसान हैं साहब।
आपके भी वही अनुभव रहे हैं दस साल, ये जो अभी दीपक जी और बाबूजी ने बताया?
वही हैं, वही चीज़ है, वही चीज़ है सब।
हाँ जी, अच्छा जी। चलिए फिर आप बताइए, दस साल तो हो गए इस सरकार को, क्या आप इसी सरकार का तीसरा टर्म चाह रहे हैं या एक नया टर्म, कोई नई सरकार चाह रहे हैं?
नई सरकार चाह रहे हैं, पलटनी चाहिए।
नई सरकार चाह रहे हैं, पलटनी चाहिए।
राजस्थान में हर साल पलट जाती है तो काम अपने आप होता है, तो उसी हिसाब से पलटनी चाहिए।
हम्म हम्म तो आप बदलाव चाह रहे हैं, कहाँ चाह रहे हैं आप?
केंद्र में, केंद्र में, यूपी में
किस अपनी सीट पर बताइए,
अपनी सीट पर चाह रहे हैं।
कहाँ, कौन, किसको आप दे रहे हैं? क्योंकि यहाँ दो सपा को दे रहे हैं आप, मतलब जसवीर जी को दे रहे हैं, जसवीर जी सोच रहे हैं। ठीक है। अनुराग जी इसी गांव से हैं, क्या करते हैं साहब?
हाँ, मैं इसी काम से हूँ। मैं जॉब कर रहा हूँ और प्लस मैं खेती भी देख रहा हूँ।
हम्म, जॉब कहाँ कर रहे हैं?
मथुरा।
मथुरा में।
या
अच्छा, तो काफ़ी अप डाउन हो जाता होगा।
हाँ, अप डाउन हो जाता है।
यहाँ आसपास नहीं कुछ मिला?
नहीं, आसपास भी है। फ़िलहाल में मैं जॉब छोड़ के खेती पर ही फोकस कर रहा हूँ।
खेती पर ही फोकस कर रहे हैं। चलिए बताइए जी, क्या स्थिति है?
नहीं, स्थिति ठीक है।
हम्म
और वैसे सरकार में बाबा काफ़ी अच्छी सरकार चला रहे हैं।
हम्म
जैसे भाई ने बताया, गुंडागर्दी कम हुई है पहले।
हम्म आप भी यादव समाज से ही हैं, बघेल समाज से हैं?
हाँ, नहीं, मैं यादव समाज।
यादव समाज से हैं जी, बताएं।
जैसे बड़े भाई ने बताया है कि गुंडागर्दी कम हुई है।
हम्म हम्म
योगी बाबा को मैं पसंद करता हूँ, बिल्कुल करता हूँ।
हम्म आप योगी बाबा को पसंद करते हैं, ठीक है। हम्म
उन्होंने जैसे गुंडागर्दी जितनी कम की है, मैं क्या काफ़ी लोग बाबा से खुश हैं।
लेकिन एक चीज़ बताइए, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो जो है उसके तहत ये जो बात निकल कर आई है कि ऐसा नहीं है कि यहाँ पर एक्चुअली क्राइम कम हुआ है। हम्म आप जो बोल रहे हैं, मैं तो सरकारी आंकड़ा दे रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं है।
नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नहीं नहीं, पहले से कम हुआ है, ये चीज़ मैं मानता हूँ।
हाँ, लेकिन आपको महसूस हो रहा है कि कम हुई है। हम्म ठीक है।
पहले से कम, जो पहले जो चीज़ें थी आप देखते हो कहीं भी लूट वगैरह हो जाती थी, अब नॉर्मली इतनी नहीं होती है।
हम्म हम्म लूट हुई थी आपके साथ?
नहीं, मेरे साथ नहीं, मेरे गांव का एक भाई था, वो दो साल पहले की बात है, तो अपनी वाइफ को लेके आ रहा था, तो उसकी चीज़ वगैरह लूट ली।
हाँ। हम्म हम्म
लेकिन काफ़ी समय से मतलब कुछ ब्रेक तो लगा है इस चीज़ पे, कुछ ब्रेक लगा है।
कुछ ब्रेक लगा है। नहीं, क्योंकि जैसे हाथरस ज़िले में ही आपकी लोकसभा सीट में ही बड़ी एक दर्दनाक घटना हुई थी, जिसके बाद भी मतलब यहीं इस तरह की चीज़ों पर सवाल ज़रूर उठता है कि कितना आ, क्राइम पर या इन चीज़ों पर लगाव लगा है, और उस पर पुलिस के रवैये पर बहुत सवाल उठे थे।
देखो, ये तो चीज़ें अब मान के चलो, छोटा तो उत्तर प्रदेश है नहीं, काफ़ी बड़ा है, तो छोटी मोटी चीज़ें हो जाती हैं।
छोटी चीज़ नहीं थी वो, काफ़ी बड़ी चीज़।
नहीं, बड़ा था मैं मानता हूँ, लेकिन फिर भी बाबा ने जो भी निर्णय लिया अपने हिसाब से, जिस हिसाब से वो राजनीति कर रहे हैं, तो अपने हिसाब से जो भी उन्होंने निर्णय लिया सही लिया।
हाँ हाँ। हम्म चलिए बोलिए।
बाकी मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, किसानों के लिए अगर बाबा कुछ करेंगे तो उन्हें और कुछ अच्छा होगा उनके लिए।
तो किसानों के लिए अभी किया नहीं बाबा ने?
बाबा ने ये ये चीज़ की है, मेरे हिसाब से ये थोड़ा सही नहीं है, क्यों लाइट उन्होंने फ़िलहाल में दिन दिन के लिए आठ घंटों के लिए कर दिया। अब एक बात बताओ, किसान आठ आठ घंटे में कितना भर खेत को भर सकता है?
हम्म हम्म हम्म
पहले रात में आती थी, अब आठ घंटे लाइट चले, उसमें उससे भी लाइट कट जाती है। लाइट फ्री करने से मतलब नहीं है ना। अब मान के चलो किसानों के इतने सारे खेत हैं, वो भर ही नहीं पाएंगे, तो फिर लाइट से फ्री से मतलब क्या है?
हम्म हम्म
तो कम से कम भले वो पैसे ले लें, वो दिक्कत नहीं है, कम से कम लाइट तो दें जिससे लोगों के खेत तो भरे जा सकें। अब मान के चलो लोगों को पैसा, जिनके पास पैसा नहीं है उन्हें लगाना पड़ेगा, अब ट्यूबवेल नया कनेक्शन लेना पड़ेगा, जिसके पास पैसा ही नहीं वो कहाँ से कनेक्शन लेगा नया।
तो ये हाँ, बाबा को ये चीज़ देखनी चाहिए।
बाबा को बाबा को ये चीज़ देखनी चाहिए।
तो बताइए आप, मतलब वैसे खेती के सवाल पर खुश नहीं है सरकार से, लेकिन आप कह रहे हैं कि आप कानून व्यवस्था की वजह से दे रहे हैं उनको।
हाँ, कानून व्यवस्था ठीक है, अगर बाबा चाहेंगे तो और भी, मैं क्या, बहुत सारे लोग बाबा से जुड़ेंगे।
अच्छा चलिए, आप बाबा के साथ हैं।
ये बाबे साथ को ना हाथ बाबे साथ ना आती ये पक्के ना आती कोई आदमी ना।
जी जी साहब। हाँ ये तो बोल रहे हैं हम बाबा के साथ हैं।
अरे तो कछु खुश करवे का जो मैं तब तो करोगे, गलत गलत संदेश जाएगा, ये गलत रिपोर्ट देंगे फिर वहाँ क्या यादव
जे ना है तो वैसे कह रहे हैं जे मैं तो गलती है यहाँ तो
क्या?
भी बोल रहे नहीं नहीं सब यादव समाज साइकिल का है यहाँ।
अच्छा चलो कोई नहीं,
नहीं नहीं
यहाँ सब साइकिल का
आप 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 बताइए, आप
हाथ उठवा के
यहाँ सब साइकिल का है साहब।
आपका नाम क्या हुआ साहब?
मेरा नाम रविंद्र है,
रविंद्र जी। क्या करते हैं रविंद्र जी?
मैं तो खेती करता हूँ साहब।
खेती करते हैं।
हाँ।
तो ये बताइए, आप खेती करते हैं और खेती पर आपके भी वही अनुभव रहे हैं? क्योंकि वो जो भाजपा समर्थन कर रहे हैं वो भी खेती पर जो काम हुआ उस पर नाराज़ हैं, तो आप भी उस तरह से आपको लगा
अरे वो गलत कह रहा है वो आई है वो सब मान लो सब साइकिल का वोट है यहाँ इन टोटल।
क्या गलत कह रहे हैं? तो वो तो भाजपा कह रहा है।
अरे वो तो गलत, बहुत गलत बोल रहा है।
अच्छा अच्छा,
हाँ वो गलत बोल रहा है। गलत बात क्यों कहे?
क्या नाम हुआ साहब?
रवि यादव।
रवि जी, एक इधर आ जाइए थोड़ा सा, अरे कैमरे की तरफ। खूबसूरत नौजवान हट्टे कट्टे हैं, थोड़ा कैमरे में आने चाहिए आप। मुझे बताइए रवि जी, क्या करते हैं आप?
मैं बेरोजगार घूम रहे हैं।
बेरोजगार घूम रहे हैं?
बिल्कुल।
क्यों, दो करोड़ नौकरियां दे रहे थे मोदी जी साल की।
हाँ बी
हाँ बोलिए।
हैं बीस करोड़ नौकरी अब तक मिल चुकी है बेरोजगारों को।
हम्म हम्म
सभी ये रोजगार मतलब खेत पे <laughs> सब लोग शाम को खेत पे बैठ जाते, पूरे दिन खेत पे रहते हैं सब लोग।
बिजार की वजह से।
बिल्कुल।
हैं, ये अपने आवारा पशु की वजह से कितना नुकसान कर रहे हैं?
जी। नुकसान साठ परसेंट नुकसान है सिर्फ गाय और नहीं इन्हीं का, जो बेजुबान जो पशु घूम रहे हैं इन्हीं का है सिर्फ साठ परसेंट।
हम्म हम्म साठ परसेंट।
जी।
ठीक है, तो ये बताइए, आप साठ परसेंट कह रहे हैं यहाँ पर बहुत नुकसान हो रहा है, दस साल यहाँ पर ये जो हुआ है कि इनकी सरकार रही है, तीसरा टर्म एक और मौका देंगे या नहीं देंगे?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, घुसने नहीं देंगे BJP प्रत्याशी को यहाँ पे।
हम्म दो दो समर्थक इतने हट्टे कट्टे से वहाँ बैठे हैं।
कोई नहीं है, वो भी नहीं है यहाँ, एक भी नहीं है जो मज़े ले रहे हैं, वो हंस रहे हैं।
हाँ, वो भी नहीं। अच्छा
घुसने नहीं देंगे यहाँ पे, ये रोड पे भी आने देंगे यहाँ पे।
अच्छा अच्छा, आप ये बताइए फिर, दस साल लेकिन कुछ तो यादव समाज हम देखे थे इसी ब्लॉक से, सपाऊ वगैरह से भी, इधर बैठ, इधर आइए, इधर आइए।
बिल्कुल।
हाँ, नाराज होकर थोड़ा सा BJP की तरफ भी गए थे, उसमें कुछ बदलाव देख रहे हैं?
एक दो परसेंट निकल जाते हैं, उससे कोई नहीं, वो तो चलता रहता है।
हम्म हम्म
लेकिन एक यादव समाज एक है, कोई कहीं नहीं है।
हम्म
टोटल इंडिया गठबंधन को जाएगा वोट, अदरवाइज ये कुछ भी बोलते रहे सब।
हम्म अच्छा चलिए ठीक है, इन्होंने उनकी तरफ से। हाँ जी साहब, आपका नाम साहब?
ये बिहार से।
हाँ जी, जोर से बोलिए।
परेशान है भैया रो गाय से।
सतप्रकाश।
सतप्रकाश जी, जी क्या नाम, क्या करते हैं सतप्रकाश जी?
खेती बाड़ी करते हैं और क्या करते
खेती बाड़ी करते हैं। आपके लिए भी दस साल इतने मुश्किल रहे हैं, आप खुश हैं?
हैं। गाय और कछु होंदे रहे पूरे खेतन पे डंडा ले ले लगावत है वो बेजार मारते हैं और रावत है जे अच्छो कर रहे हैं मोदी और वे योगी अच्छो ना कर रहे जे।
हाँ, अच्छा नहीं कर रहे हैं। हाँ नहीं, अच्छा तो नहीं कर रहे, मतलब ये तो पूरे पश्चिम यूपी से लेकर पूर्वांचल तक सबकी शिकायत है किसानों की कि बीजारों ने मतलब जीना मुश्किल कर दिया है किसानों का।
और का
तो ये बताइए क्या कर रहे हैं चुनाव में?
चुनाव का भी समाजवादी जाओ और कहाँ जाओ।
आप भी यादव समाज से हैं?
हाँ ना बघेल हैं।
बघेल हैं आप?
हाँ
तो बघेल तो उधर कैंडिडेट दिया है बसपा ने, आप उधर नहीं सोच रहे हैं?
ना सोच रहे सब वो तो गड्ढा में जाई बस पता।
नहीं, बसपा पे गड्ढा के जाइए। अच्छा ठीक है, तो आप समाजवादी पार्टी सोच रहे हैं।
हम्म।
चलिए साहब, आप बहुत देर से वहाँ शांत बैठे हैं।
क्या करें साहब, शांति बैठे
हाँ, आप भी सरकारी नौकरी में हैं?
ना, वो तो प्राइवेट है, हमका सरकारी नौकरी ढूंढना है।
क्या करते हैं आप?
किसान आदमी है।
किसान आदमी, नौकरी क्या है अपने, मतलब किसान ही खेती ही देखते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बताइए जी, आप सब अन्नदाता हैं हमारे, रोज़ खाना आप ही की वजह से खाते हैं, क्या हो रहा है अन्नदाता, क्या सोच रहा है चुनाव में?
अन्न अन्नदाता पर छोड़ो ही का ने, ये तो बताओ।
हाँ।
अन्नदाता के पास है क्या? कुछ नहीं है।
हम्म।
ये बताओ, फसल तो पूरी सांड और गाय बर्बाद कर देती हैं।
हाँ जी।
अन्नदाता बहुत दुखी है।
तो कहाँ वोट कर रहे हैं?
गठबंधन हो जाएगा।
इतना भव्य राम मंदिर बना दिया आपके अयोध्या में आपने।
राम राम मंदिर से क्या होता है? राम मंदिर खाने को देगा? खाने को देगा? राम मंदिर का खाने को देगा क्या?
हाँ। अच्छा।
खाने को तो भैया किसान है, दिन रात मेहनत करता है, वही पैदा करता है और वही अब दुखी है तो क्या करे।
अच्छा। अच्छा, इतना बड़ा, चलिए आप लोगों से एक, फिर ताऊ जी के पास भी, ताऊ के पास भी आते हैं, लेकिन एक चीज़ बताइए, आप सब लोग यहाँ ज़्यादातर किसान हैं, ये बताइए मुझे कि यहाँ जो इतना बड़ा किसान आंदोलन हुआ था, आपकी साइड तो नहीं हुआ, बट जो पंजाब, हरियाणा, पश्चिम यूपी पूरा उन्होंने दिल्ली घेर लिया, राजस्थान से भी, तो उसका कितना असर आप लोगों के भी इस बार, मतलब यहाँ के किसानों पर भी कितना असर?
बहुत बड़ा बड़ा साहब, बहुत बड़ा बड़ा किसानों को पढ़ो कि इतने किसान हमारे किसान भाई मारे जा रहे हैं, असर क्यों नहीं पड़ेगा?
हाँ जी। हम्म। हम्म।
यहाँ से हमारे हाथरस नहीं बहुत योगदान करो वहाँ में, एक दो आदमी हमारे हाथरस को मर गो है।
गांव से भी गए हैं हमारे, यहाँ से गांव से गए हैं।
यहाँ से भी गए थे? हाथरस से भी? अरे वाह।
हाँ, हमारे गांव से दस ट्रैक्टर तो हमारे गांव से गए थे यहाँ।
तो तो ये समझने की बात है, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जहाँ एक तरफ वहाँ पर जिसको आजकल लोग गोदी मीडिया कहते हैं, लेकिन जो बड़ी मीडिया जो एक अफवाह फैलाती रहती थी, अरे ये तो सिर्फ सिखों का या जाट किसानों का आंदोलन है। आप ये देखिए, यादव किसान भी यहाँ पर, और हमारे यहाँ पश्चिम यूपी भी हमने कहा गुजर किसान भी बहुत जाते थे, सब जाते थे। यहाँ यादव किसान भी कितनी भारी संख्या में कह रहे हैं, दस ट्रैक्टर कह रहे हैं इन्हीं के गाँव से गई हैं। आइए ताऊ आपसे बात करते हैं, फिर बात ख़त्म करते हैं। ताऊ क्या नाम हुआ जी?
निरंजन सिंह।
हाँ जी, निरंजन सिंह जी।
निरंजन सिंह। हाँ।
ताऊ क्या करें आप?
क्या करें, मजबूर है साहब, बिजली का बिल निकलना रहो घर को, गैस सिलेंडर भरोना जाए रहो, छः महीना आएगा, महंगाई इतनी है गई है, पैसा कहाँ से आवे।
हम्म। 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 हम्म।
नोटबंदी में बर्बादी कर दी इनने।
अच्छा, कुछ नहीं रहा।
हाँ अब कुछ नहीं रहा है, कुछ नहीं रहा।
लेकिन मोदी जी कह रहे हैं हम तो चाय वाले थे, गरीब का दुख समझते हैं, आप कह रहे हो कुछ नहीं रहा।
हाँ तो कहाँ दुख तुम कभी आए नहीं निगाह राखी किसान गरीब पे कभी।
अच्छा,
हाँ
तो कहाँ था वो इस बार वोट कहाँ कर रहे हैं?
अब देखो जी गठबंधन पे वोट जाएगा।
गठबंधन पर जाओगे, साइकिल पर चढ़ेंगे आप, है ना?
हाँ हाँ
चलिए, स्कूटी से साइकिल पर चलिए।
हाँ हाँ।
हाँ जी, अब प्रधान जी की बात चल रही है।
आप जी, आप इतनी दूर से कम से कम 200-250 किलोमीटर से चल करके यहाँ पर आए हैं सर्वे करने के लिए।
हम्म हम्म
पहले तो हमारे गाँववासियों की तरफ से आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद हमारा स्वागत करने के लिए आपका।
दूसरी जी दूसरी बात दूसरी बात ये है कि आप भी वहाँ देख रहे हैं कि किसान परेशान है, मजदूर परेशान है, आरक्षण छीनने की बात हो रही है, संविधान को ख़त्म करने की बात हो रही है, बात मंगलसूत्र तक पहुँच गई है।
हम्म
जो अपना मंगलसूत्र नहीं सेव कर पाए वो दूसरों का मंगलसूत्र क्या बचाएंगे। मेरी समझ में नहीं आ पा रही है कि इससे देश थोड़े चलने वाला है। विकास की बात करिए, मुद्दों की बात करिए, मुद्दों पर क्यों नहीं बात करते हैं? रोजगार दीजिए लोगों को जिससे डेवलपमेंट हो, देश विका, विका, विकास की ओर अग्रसरित हो। कहते हैं कि डीएनए टेस्ट करा लीजिए राहुल गांधी जी का, उनके डीएनए की बात करते हैं, मतलब यहाँ तक इतनी गिरी हुई राजनीति कर रहे हैं कि डीएनए टेस्ट कराएंगे किसी का। ये देश बहुत गलत तरीके, गलत वे में पेश कर रहे हैं, इसे गलत मैसेज आएगा। मेरा सभी देशवासियों से अपील है, जहाँ तक मेरी आवाज़ आ रही हो, कि ज़्यादा से ज़्यादा गठबंधन को वोट दें, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का हटना बहुत ही अत्यावश्यक है देश से।
प्रधान जी ने एक बात बोली है और हम यही उम्मीद, हम एक्चुअली हमको लगता भी है कि देश के कई सारे ग्राम प्रधान जो हैं उनकी भी लगभग यही राय है कि भाई चुनाव आप किसी का भी समर्थन करें, किसी भी पार्टी का समर्थन करें, किसी के भी साथ जाएं, लेकिन चुनाव के जो मुद्दे होते हैं वो दरअसल शिक्षा, स्वास्थ्य, खेती, मजदूरी, ये निम्न मुद्दों पर, ये मूलभूत सुविधाओं के मुद्दों पर होने चाहिए, ना कि हिंदू मुस्लिम, मंगलसूत्र और इस तरह की बातें। प्रधानमंत्री जी जो हैं वो किसी एक पार्टी के प्रधानमंत्री नहीं हैं, पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं। हर जाति, हर धर्म, उनके विपक्षी दलों के भी प्रधानमंत्री हैं। थोड़ा सा यहाँ पर भी और कई जगह जहाँ हम घूमे, इन चीज़ों का बुरा कई लोगों को लग रहा है कि भाई चुनाव जो है हमारे रोज़गार के मुद्दों पर होना चाहिए, शिक्षा और स्वास्थ्य के मुद्दों पर होना चाहिए, खेती के मुद्दों पर होना चाहिए, मजदूरों के अधिकारों के मुद्दों पर होना चाहिए। जुड़े रहे CCA के साथ, यही मुद्दे इस चुनाव में बार बार हम आप तक लाते रहेंगे। धन्यवाद।